नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का हमारा YouTube channel Tribhuwan kumar bhartiya और एंड्रॉयड ऐप eGyan में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है हम लोग का पेपर वन का पहला क्लास, लेक्चर नंबर वन, जो कि NTA UGC NET 2024 के लिए बेस्ट है। फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम लोग देखेंगे कि हमारी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या होगी, हम लोग किस प्रकार से पढ़ेंगे और साथ ही साथ क्या-क्या पढ़ेंगे और क्या छोड़ेंगे और किस तरीके से पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग हमारे इस क्लास के साथ में शुरू से लेकर लास्ट तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि आपको बहुत जानकारी मिलेगा। अगर आप हमारे इस चैनल पे न्यू हैं, बिल्कुल न्यू हैं, तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई चार्जेज नहीं होता। और अगर आप चाहते हैं कि ये जो 2024 का एग्ज़ाम होगा उसमें 100% क्वालिफाई कर लें, तब तो आप ज़रूर से ज़रूर हमारे इस चैनल के साथ में और हमारा एंड्रॉयड ऐप eGyan के साथ में ज़रूर से ज़रूर जुड़ जाइएगा। ठीक है जी, तो चलिए हम लोग आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग आज के क्लास में फर्स्ट ऑफ ऑल जानते हैं ये यूजीसी नेट। आपको बता दूं कि नेट का एग्जाम दो प्रकार का होता है, एक होता है यूजीसी नेट और दूसरा होता है सीएसआईआर नेट। सीएसआईआर नेट जो होता है ये होता है साइंस सब्जेक्ट के लिए, जिससे कि हमें लेना देना प्रेजेंटली नहीं है। प्रेजेंटली हमें लेना देना यूजीसी नेट का, जिसका कि हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर पार्टिकुलरली मेरी बात करें तो मैं यूजीसी नेट चार बार क्वालिफाई किया हूँ, तीन बार Education से, एक बार पॉलिटिकल साइंस से, और सीएसआईआर नेट में एक बार क्वालिफाई किया हूँ, दोबारा मैं एग्जाम ही नहीं दिया, वो लाइफ साइंस से, CSIR UGC NET in C life science. मेरा BSc in biotechnology, MSc zoology है, उसके बाद एमए इन पॉलिटिकल साइंस है, इसलिए मैं पॉलिटिकल साइंस से भी क्वालिफाई हूँ, और एमएड है, मास्टर ऑफ Education, तीन बार नेट क्वालिफाई है Education से। लेकिन ये तो मेरा है, मेरे से कोई खास लेना देना आप लोगों को नहीं है। आप लोगों को लेना देना है आपसे, मतलब यूजीसी नेट से। तो यूजीसी नेट जो होता है वो दो पेपर से मिलके बना हुआ रहता है मेन रूप से। एक है पेपर वन, मैं मेन रूप से इसलिए बोला क्योंकि पेपर टू सबका अलग-अलग होता है, हंड्रेड के आसपास पेपर है, लेकिन आपको सिर्फ दो ही सिलेक्ट करना है, मतलब एक पेपर वन और पेपर टू में एक ही पेपर देना है, इसलिए मैं बोला मेन रूप से सिर्फ दो ही पेपर होता है। ठीक है, तो पेपर वन में फिफ्टी क्वेश्चंस रहता है और पेपर टू में हंड्रेड क्वेश्चंस होता है। ये होता है हंड्रेड मार्क्स का पेपर वन, और पेपर टू होता है टू हंड्रेड मार्क्स का, मतलब प्रत्येक क्वेश्चन जो होता है टू मार्क्स का होता है, निगेटिव मार्किंग नहीं होता। तो हम लोगों को कुछ इस प्रकार से प्रिपरेशन करना है ताकि आसानी से नेट क्वालिफाई कर दें। और फ्रेंड्स, मैं बता दूं कि हमारे इस चैनल पे, मतलब पार्टिकुलरली मैं जो आप लोगों को बताऊंगा, तो ये नेट क्वालिफाई करने के लिए और जेआरएफ क्वालिफाई करने के लिए सफिशिएंट होगा। हमारे स्टूडेंट का सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट है अभी तक का। इस बार का रिजल्ट आया नहीं, इसलिए नहीं कह सकते, जब रिजल्ट आएगा तो ही बता पाएंगे।
तो सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट है, बट ऑल इंडिया टॉपर नहीं होता। मतलब हमारी टारगेट है नेट जेआरएफ पास कर लेना, ऑल इंडिया टॉपर होना हमारी टारगेट नहीं है। मतलब पर्सनली मैं जो बत, बताऊंगा उसमें से, हाँ अगर आपको ऑल इंडिया टॉपर होना है तो आपको थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा लेवल पे मेहनत करना होगा। और अगर सिंपली नेट जेआरएफ क्वालिफाई कर लेना है तो हम जितना गाइड करें उतना ही कीजिए, हल्का फुल्का आप एक्स्ट्रा कीजिए, ठीक है जी। तो कैसे करेंगे हम आज देखने वाले हैं, टेंशन नहीं लेने का, ठीक। तो ये तो हो गया हम लोग का एग्जामिनेशन का पैटर्न। दोनों पेपर जो होगा ये कंप्यूटर बेस्ड होगा, सीबीटी में, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ये ऑनलाइन मोड में होता है। तो इसमें क्या होगा, क्लिक करना है, टेंशन नहीं लेना है। जो बिल्कुल फ्रेशर्स हैं, पहली बार एग्जाम देंगे इस बार, टेंशन नहीं लेना। हमारा same to same online mode में एग्जाम कंडक्ट किया जाता है, संडे संडे Mock Test. ये 99.99% वैसा ही है जैसा कि एनटीए द्वारा ऑनलाइन मोड में एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। तो और ये बहुत सारा है, 21 Mock Test है टोटल हमारा कंप्लीट सिलेबस कवर होते होते। तो आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस हो जाएगा और तैयारी भी हो जाएगा। मतलब सीबीटी आपके लिए सरदर्द नहीं है। तो आपके लिए सरदर्द क्या है? कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमारे रहते हुए सरदर्द नहीं होने वाला, सबको यूं चुटकी बजा के ही निकाल देंगे, क्योंकि कुछ खास सिलेबस है ही नहीं हम लोग का। जो पेपर वन है और पेपर टू है, दोनों में अभी का जो सिलेबस है, अगर फ्यूचर में चेंज होगा तो हम भी आपको बताने का तरीका बदल देंगे, ठीक है, क्योंकि ये हवा में आया था कि सिलेबस बदल सकता है, एनईपी पे बेस्ड होगा, तो टेंशन नहीं लेना है, कुछ खास परिवर्तन नहीं होगा। जब भी चेंज होता है मुश्किल से ट्वेंटी परसेंट चेंज होता है। जैसे ही सिलेबस चेंज होगा हम आपको न्यू स्टडी मटेरियल्स उसमें ऐड कर देंगे, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। तो पेपर वन और पेपर टू दो होगा ऑनलाइन मोड में, दोनों एक ही साथ होता है, निगेटिव मार्किंग नहीं है, दोनों को अटेम्प्ट करना है। अब अगर कोई चाहता है कि 200 मार्क्स का 200 मार्क्स का पेपर टू है, सिंपली पेपर टू को हम लोग कवर करेंगे कि दोनों हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला। पेपर टू और पेपर वन दोनों के ऊपर विशेष जोर देना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है जी। तो हम जो ये जो कोर्स स्टार्ट किया इसमें पेपर वन देखेंगे और Education का अलग से कोर्स चलेगा, ओके। तो ये जो पेपर वन होगा इसका आसान है, इसमें बच्चों के जैसा क्वेश्चंस आता है, काफ़ी सिंपल होता है। तो हम लोग देखते हैं सिलेबस पे आके पहले फर्स्ट ऑफ ऑल। तो हमारा ये दस यूनिट्स है दोनों पेपर में। तो पहला जो होगा इसका वो होगा हम लोग का यूनिट वन में Teaching Aptitude.
Teaching aptitude, इसमें सिंपल अगर आपको स्टूडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है तो स्टूडेंट बन के सोचना है, क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। अगर टीचर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है तो टीचर बन के सोचना है, मतलब अपने आप को टीचर के रूप में रखना है और समझने की कोशिश करना है। आसान है, बहुत ही आसान है। अभी तो आप लोगों को लग रहा होगा कि हम बोल रहे हैं आसान है, आसान है, आसान है, लेकिन क्या सही में आसान है? मेरा तो कहना है आसान है, हमारे सारे स्टूडेंट्स का भी कहना है आसान है, जो कि नेट क्वालिफाई कर लिया। अगर आपको लगता है डिफिकल्ट है, टेंशन लेने का नहीं, हमारे साथ जुड़िए, कुछ दिन में आपको पता चल जाएगा कि ये कितना आसान है। ठीक है जी। उसके बाद हम लोग का है Teaching Aptitude के बाद होगा रिसर्च एप्टीट्यूड। इसमें भी कुछ खास नहीं है और पार्टिकुलरली पेपर टू Education जिसका है वो तो डिटेल में हम आपको बताएंगे, तो आपको इसका तो और भी टेंशन नहीं होगा, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जिनका पेपर टू Education नहीं है उनको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, लेकिन उसमें हम बताएंगे ये सारा चीज़। ये सिलेबस देख के लगता है बहुत घटिया है, बहुत भयानक वाला है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बहुत आसान है। ये चैप्टर कंप्लीट रिसर्च एप्टीट्यूड चार से पाँच दिन में कवर हो जाएगा मैक्सिमम। और उसके बाद जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पीवाईक्यूज हम लोग बनाएंगे, उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि उसमें प्रैक्टिस करना होता है। उसके बाद स्टेप्स ऑफ रिसर्च देखेंगे, थेसिस आर्टिकल्स राइटिंग देखेंगे, format and styles of referencing देखेंगे, application of ICT in research and research ethics. Research ethics वही प्लेगियरिज्म वगैरह जो होता है, कोई चोरी वगैरह तो नहीं कर रहे हैं, वगैरह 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 वगैरह, आसान है। उसके बाद कॉम्प्रीहेंशन होगा, जो कि हम लोग बचपन से देखते आ रहे हैं। क्लास टेन में भी क्वेश्चन आया था, नाइन में भी आया था, अलेवन ट्वेल्थ में भी इंग्लिश में आया था। कॉम्प्रीहेंशन आपको बच्चों जैसा एक स्टोरी दे दिया जाएगा, उस स्टोरी को पढ़ना है और उसके आधार पर क्वेश्चन बनाना है। क्वेश्चन भी बच्चों वाला ही रहेगा, तो टेंशन बिल्कुल नहीं है इसमें। ये तो एक तरह से कहें फोकट में दे देता है मार्क्स, दिखलाएंगे आपको जब ये चैप्टर चलेगा तो। ये दो से तीन दिन में खत्म हो जाएगा, ये चैप्टर एक ही दिन में खत्म होगा और इसका प्रैक्टिस करेंगे हम लोग दो से तीन दिन। उसके बाद एक कम्युनिकेशन स्किल, बोलने चालने के लिए तो आता है अपने को, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, है ना। तो किस प्रकार से बोलते हैं, तो ओवरऑल देखें ये बहुत ही आसान होगा, हल्का फुल्का इसमें बैरियर्स टू इफेक्टिव कम्युनिकेशंस आएगा और मास मीडिया एंड सोसाइटी आएगा, जो कि आपके लिए थोड़ा सा हटके होगा, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है, हम उसको आपको आसान बना देंगे क्योंकि ये सब कुछ बहुत ही आसान है। उसके बाद हम लोग देखेंगे यूनिट फाइव, जिसमें मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड। आप लोग को खास करके आर्ट्स वाले को जिनका कि मैथ सब्जेक्ट नहीं था, डर लगता होगा क्या कुछ खास रहेगा क्या, भैया ये एलियन वाला क्वेश्चन नहीं आएगा, इंसानों वाला ही क्वेश्चन आएगा। जो एग्जामिनर क्वेश्चन सेट करता है उसको पता है कि ये आर्ट्स का एग्जाम है, मैथ नहीं है इन लोगों का। अगर ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन दे देंगे तो सब उलट जाएगा। <laughs> ठीक है, तो इसमें ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं होगा, बहुत ही आसान होगा, हम बताएंगे और आप पढ़ेंगे, इसमें कोई भी टेंशन नहीं होगा, बच्चों का जैसा होगा ये। मतलब ये टेन से भी नीचे का लेवल का क्वेश्चन रहता है, टेन लेवल का नहीं, टेन से भी नीचे का लेवल का क्वेश्चन रहता है। उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग, सोचने का तरीका, बदलना है। होता है ना कि सोचने का तरीका बदलिए, पूरा दुनिया बदल जाएगा। तो वही है यहाँ पर mood, figures, analogies, Venn diagrams, ideologic प्रमाणाज एक्सेट्रा होगा, जो कि बहुत ही आसान होगा। थोड़ा सा देखना पड़ेगा डी आई, तो डी आई से हवा बना दिया है कि डी आई, डी आई बहुत डिफिकल्ट होता है, डी आई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। डी आई अगर आप ये chapter mathematical reasoning and aptitude को अच्छे से पढ़ लेंगे, हम बताएंगे, तो अगर इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको डी आई बच्चों का खेल लगेगा और आपको समझ में आ जाएगा कि ये फोकट में हमें पाँच में से पाँच मार्क्स दे देता है। क्लियर। उसके बाद है आईसीटी, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसमें कुछ एब्रीविएशंस वगैरह है, थोड़ा मोड़ा याद करना पड़ेगा, हम आपको दे देंगे, याद करने का तरीका बता देंगे कि कैसे याद करेंगे। और बाकी आप लोग मॉडर्न ज़माने के हैं, क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। पीपुल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट ये जो है, तो इसमें से एक दो क्वेश्चन हो सकता है कि आप नहीं बना पाए, अगर हमारे एग्जाम के नज़दीक वाला जो क्लासेस होगा अगर वो अटेंड ना करें तो, क्योंकि इसमें कुछ क्वेश्चंस करंट अफेयर से रहता है, बाकी सब कुछ पुराना ही रहता है। ये आपको हमारे स्टडी मटेरियल्स में भी मिलेगा और हमारा क्लासेस भी होगा इसके ऊपर, लेकिन कुछ चीज़ें होता है करंट अफेयर से रिलेटेड होता है और इस चैप्टर में करंट अफेयर से क्वेश्चंस आता है, जो कि आसान तभी है जब आप क्लासेस अटेंड कीजिएगा और पढ़िएगा, नहीं तो आसान नहीं है करंट अफेयर्स। बाकी चीज़ आसान है, इसका करंट अफेयर्स आसान नहीं है। उसका लास्टली आएगा हायर एजुकेशन सिस्टम, जो कि बहुत ही आसान है, ठीक है। हम लोग देखेंगे इसको, सभी चीज़ को इन डिटेल देखेंगे। तो फ्रेंड्स अगर यहाँ तक में किसी को कुछ क्वेश्चंस है या कोई सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए ही है, कमेंट करके हमें बता दीजिएगा, हम आपको सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे पूरी तरीके से। हमारा क्लासेस स्टार्ट हो चुका है, ये रेगुलर मोड में चलेगा, पेपर वन और एजुकेशन दोनों का क्लासेस। सो अगर आप तैयारी कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि 2024 का एग्जाम देंगे तो भिड़ जाइए। अगर इस बार अभी जो एग्जाम हो रहा, अगर ये बहुत बढ़िया गया तब तो ज़्यादा टेंशन नहीं है, आपको तो पता चल ही गया होगा, एग्जाम देने के बाद समझ में आ जाता है कि हमारा एग्जाम कैसा गया है। अगर बहुत बढ़िया नहीं गया, मीडियम में है, एवरेज रेंज में है, तो आप अगला एग्जाम के लिए तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जल्दी ही नोटिफिकेशन आ जाएगा और एग्जाम भी हो जाएगा। तो और टाइम दो साल का सिलेबस है ये, हम लोग को टाइम बस इतना ही है, ठीक है। दो साल का सिलेबस है, मास्टर्स होता है ना दो साल का, तो सिलेबस दो साल का है, तो छः महीना भी ठीक से टाइम नहीं मिलता। तो अगर तीन महीना हम रिजल्ट के इंतजार में ही बिता देंगे तो एग्जाम तैयारी करने का टाइम थोड़ा सा कम मिलेगा। सो तैयारी स्टार्ट कर दीजिए आज से, अभी से, ओके। तो मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।